हे गाइस welcome और welcome back to my YouTube channel. तो गाइस आज के व्लॉग की शुरुआत मैं कर रही हूँ लंच के बाद से। तो लंच के बाद ऐसा होता है कि मुझे अपने किचन की सफ़ाई करनी होती है और थोड़ा सा घर को साफ़ करने के बाद लंच के जितने भी बर्तन हैं उसको मैं धोती हूँ। फिर उसके बाद मैं छत पे चले जाती हूँ या फिर जहाँ कहीं पे भी आँगन में धूप आ रही होती है तो वहाँ पर बैठकर अपनी पढ़ाई करती हूँ। तो इस व्लॉग में मैंने सिर्फ सबको यही बताने की कोशिश की है कि अगर आपके पास घर में काम भी हो रहे हैं तो आपको अपने कामों को निपटाने के बाद जितना भी टाइम मिलता है उसमें अपनी किताबों को आपको टाइम देना है। ऐसा नहीं कि आपको अपने काम करने हैं फिर उसके बाद आपको ये बहाना बनाना है कि हम थक गए हैं तो अब थोड़ा फ़ोन चला लेते हैं या फिर अब थोड़ा सो ले। तो ऐसे बहाने अगर हम अपने घर पे बनाते हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि हम अपने पेरेंट्स को धोखा दे रहे हैं, इसका मतलब ये है कि हम खुद को ही धोखा दे रहे हैं। क्योंकि अभी हम लोगों की प्रिपरेशन करने की उम्र है, इसमें अगर हम फ़ोन चलाएंगे या अपना फालतू टाइम वेस्ट कर देंगे सोने में, खेलने में, घूमने में, तो जो हमारा जो बाद का टाइम है जिसमें हमें रेस्ट करना होगा उस वक्त हमें काम करना पड़ेगा। इसलिए जब सब सोते हैं तो आपको जागना होगा, तभी जब सब जागेंगे तो आप आराम कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं घर पे जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी काम निपटाने की कोशिश करती हूँ, क्योंकि मैं सोचती हूँ कि अगर हम अब काम को डिले कर देंगे तो हमारी पढ़ाई भी आगे डिले हो जाएगी और उसका टाइम वेस्ट हो जाएगा। इसलिए जल्दी जल्दी फटाफट से मैं घर के सारे काम करने के बाद अपने स्टडी वाले चैनल के लिए वीडियो तैयार करती हूँ, क्योंकि अब अगर हमें स्टडी वाला चैनल पे वीडियो अपलोड करनी है तो हमें भी उतना ही आना चाहिए जितना हम लोगों को बता रहे हैं। तो गाइस अभी मैं सारे काम निपटा के छत पे आ गई हूँ और थोड़ा सा सिंगल लाइनर से मैं थोड़ा ऊपर ऊपर पढ़ रही हूँ कि रिवीजन ही अभी मुझे करना है, इतना डीप पढ़ने का तो अब टाइम है भी नहीं। तो गाइस अभी मैं सारे काम निपटा के छत पे आ गई हूँ और थोड़ा सा सिंगल लाइनर से मैं थोड़ा ऊपर ऊपर पढ़ रही हूँ कि रिवीजन ही अभी मुझे करना है, इतना डीप पढ़ने का तो अब टाइम है भी नहीं। कांस्टेबल का एग्ज़ाम आने वाला है, अब तो दो ही दिन बचे। आज कितनी डेट है? सोलह, सत्रह, अठारह, दो ही दिन बचे अब। तो अभी तो हमें बस रिवीजन ही रिवीजन रिवीजन करना है। कभी कभी हम लोग डीप पढ़ने के चक्कर में रिवीजन नहीं करते, जो इजी होता है उसको हम छोड़ देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना। और साथ ही साथ हिंदी व्याकरण जो कि हम लास्ट टाइम के लिए बचा के रखते तो उसको भी एक बार देख लेना है। जो वो वर्ण वाला लेसन था, वर्ण वाला लेसन तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, तो उसको तो आप एक बार देख के ही जाना। प्लस संधि और पर्यायवाची विलोम शब्द, क्योंकि इनको आप जितना एक बार पढ़ के जाओगे तो हो सकता है आपके दिमाग में कुछ बैठ जाए। वैसे तो आपने पढ़ा ही होगा पहले, लेकिन एक बार जो रिवीजन होता है ना लास्ट टाइम का तो जल्दी जल्दी माइंड में घुसता है वो सारी चीज़ें। तो लास्ट टाइम हमको किसी एक टॉपिक को नहीं, बल्कि सभी का ऊपर ऊपर से रिवीजन कर लेना चाहिए। अभी मैं क्या पढ़ रही हूँ वो भी मैं आपको बता देती हूँ। अभी मैं पढ़ रही हूँ सारे जिला सीरीज़, जिसको कि मैं ऊपर से जल्दी जल्दी ऐसे एक एक लाइन में एक एक बार रीडिंग करते हुए पढ़ते हुए जाऊँगी कि जिला सीरीज़ के जितने भी क्वेश्चन होते हैं वो आपके Uttarakhand जीके के ही होते हैं। जैसे कि ऐसा नहीं कि आप चमोली वाला पढ़ रहे हो तो सिर्फ़ चमोली वाले के क्वेश्चन आपके बन रहे हैं। इसमें चमोली के मेले पढ़ रहे हैं, जो कि Uttarakhand के मेले में से कोई क्वेश्चन बन सकता है, कोई दर्रे हो सकते हैं, कोई वन आंदोलन हो सकते हैं, कोई वैसे जन आंदोलन हो सकते हैं, कोई भौगोलिक स्थिति में पर्वत श्रेणियाँ है, हिमनद है, ग्लेशियर, बुग्याल है। तो ये सारे क्वेश्चन सिर्फ़ चमोली से ही नहीं बल्कि Uttarakhand से भी हो सकते हैं, Uttarakhand की भौगोलिक स्थिति से भी हो सकते हैं। तो इसलिए मैं अभी इसका रिवीजन कर फ्रेंड्स, आप लोग भी जितना हो सके अभी लास्ट के एक दो दिन जो बचे हैं अपना फटाफट से रिवीजन कर लो। जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर होते हैं, प्रैक्टिस सेट होते हैं, मॉक टेस्ट होते हैं, इन सभी को लगाओ, तभी आपको आपकी जो तैयारी है वो लास्ट में फिनिशिंग ले सकती है। और इसके साथ ही आपने जितनी भी चीज़ें हिंदी व्याकरण में छोड़ी है तो उन चीज़ों को भी आपको कवर करना ही पड़ेगा, क्योंकि हिंदी व्याकरण बहुत ज़्यादा मेन रोल निभाने वाली है वहाँ पे। और वहाँ पे ना हमको छोटी छोटी चीज़ें आ नहीं पाती है, इसलिए मैं ये बोल रही हूँ कि हिंदी व्याकरण भी आप पढ़ लेना, ठीक है। और इसके बाद आप Uttarakhand जीके तो पढ़ ही सकते हो, और वैसे भी अब कहाँ पढ़ने का टाइम है इतना, लास्ट टाइम में हमको बस इतना ही पढ़ सकते हैं हम जितना कर सकते हैं। बाकी तो अगर हम सबसे लास्ट वाले दिन पढ़ेंगे तो उतना नहीं पढ़ना चाहिए, क्योंकि लास्ट वाले दिन ना पेपर से एक दिन पहले अच्छा नहीं रहता पढ़ना, अपने दिमाग को भी हमें आराम देना है, इसलिए मैं तो पेपर देने से पहले वाली रात को बिल्कुल नहीं पढ़ने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। मैंने आपको बता दिया कि मैं किस तरह से अपने घर के काम निपटा रही हूँ, कैसे अपने स्टडी चैनल पे वीडियो अपलोड करती हूँ, फिर अपने व्लॉग्स बनाती हूँ। व्लॉग तो खैर मैं ऐसे ही काम करते करते बना देती हूँ, इसमें मुझे कुछ ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो गाइस, आज के व्लॉग में सिर्फ इतना ही। Bye bye, take care.